आज इस कहानी को दस साल पर पीछे ले चलते हैं और 1730 का भारत लेकिन पूना और इस बीच में निजाम कहेदरबाज बन चुका है, सादाख खाका अवद बन चुका है, मुर्शीत कुली खाका बंगाल बन चुका है लेकिन अभी दोनों कमपनिया के लिव्यापार कर रहे हैं और दोनों कमपनियों के बीच में मतवेद बैदा हो रहे हैं, इंडियन पॉलिटिक्स में वो रुची लेना शुरू कर दिया हुआ है जिसका प्रड़ाम यह होगा एक कमपनी और दूसरी कमपनी के बीच में युद्ध शुरू होंगे कोई किसी का पक्ष लेगा, कोई किसी का पक्ष लेगा और अल्टिमेटली अठारवी शतापदी के उत्रार्थ में एक कमपनी को पूल भाई का आउट हो जाएगी, सफाय हो जाएगा, वो है फ्रैंची स्टीडिया कमपनी लेकिन उससे पहले अब हिंदुस्तान की असली सप्तर जिनके हाथ में आने वाली है इंदुस्तान की असली केपिटल जो दिल्ली से सिफ्ट होका है यह दे भी दिल्ली नाम मातर की केपिटल बची है इंदुस्तान की असली केपिटल गवन हो रही थी पूना से मेराख़म मेरे पिछली बार आपको पाझी राओ बता दिया था या नहीं बता दिया था Anyone? नहीं sir नहीं बता दिया थे अधरागे पाणाजी विश्रॉलाद बता दिया थे सब्सक्राइब आपने बोड़ा था मराठाओं को बारें बताने के रहे हैं हलो हाँ बताए और सर आपने बाला जी बाजी राओ तक करा दिया था नां पार सथालिस ना घट हिस्टनात है अ बारे我要 अगा भाड़ा मेल गपाता हुँ बाला जी विश्वनात या बाला जी बाजी राओ? एक समस्या होई कि अब पेश्वा नए कौन होगा? दिखिए पेश्वा का उपद है वो खेरे डाइपद नहीं ही था जो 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 जारी रखा गया उपद शाहू के समय में आपको मालुम होगा उसके बाद सम्भाजी और सम्भाजी के बाद शाहू को कैद कर लिया था शाहू क क्यास जाहु को जब धैर से च्टाइन था गृए या वैश्य उफ्ह stelli करदागज ROSE जब Cel फोऑ है बड़ीज भीड़ीज्स था मैं गृए दॉप दयान से पहादूर शाथ, पत्रा सुसान ब्लाइन, जो लेकिन उनकी मदा और उनके रिशेदार छूटे ते फरुक्सी रगे समय में और वो छुड़ा के लने का सब्सक्राइब बड़ा शिरे जाथ जो बालाजी विश्वनात के सबसे बड़ा लड़का था जिसका नाम ता बाजी राओ कि वाज ओनली नाइटीन इयर, ये वाल उन्नेश साल का और बच्पन में ही अपने पितास से डिप्लोमासी की था और प्रशाष्ण की भी. शत्रपती शाओ ने उटके बड़े लड़के को अपउइंट कर दिया. पेश्वा उससे पहले बाराजी विश्वमात से पहले यह पद बन्षान उगत नहीं था शिवाजी बाराजी के समय में भी यह चीज़ बन्षान उगत नहीं थी जो बाजी राओ का आइडिया था वो यह था कि मराटों को अब उत्तर की तर प्रस्थान करना चाहिए क्योंकि मुगल समराज एक डहिता हुआ तना है सडता हुआ तना है क्यों इसकी अंगरे जी है वह है नो इस ताम ट्रेंग को अट है था श्रेंग का था ट्रंक अफ दे विदरिंग ट्री एंड आन ब्रांचेज विल फॉल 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 मुगर सामराज एक सड़ते हुए पेड़ की तरह है इसके तने पर वार करेंगे तब पूरा का पूरा पतियां और शाखा अपने आप गिर पड़ेंगे और दूसरा था कि मराठा सामराज्जे की जो सीमा है वो अटक से ने करके अटक तक पहुँचे यह नर ऐसी कदर शाखु को यह प्रपोजन जब दिया गया तो शाखु का यह कहना था कि मराठा सामराज्जे के जंडे एमाले के उस पार भी लहराने चाहिए और तुम एक योगे पिता की योगे संतान हो यहां बहुत कुछ हट तक बाजी राओ की इस ओपीनियन का कारण निजाम अच्छे से जानता था कि मराठाओं की एनरजी उसकी तरफ ना है तुम उसने अच्छे से एडवाईज किया कि तुम नौर्थ की तरफ एक्स्पेंट करूँ यानि दिली की तरफ निजाम से युद्ध भी हो चुका था और निजाम हार का स्वाच्छ चख भी चुका था दोनों के बीच में एक इस्टेलमेट जासी से थी थी दूसरा जो बाजीराओं के पीरेट का बाजीराओं पस्त के पीरेट का एपिसोड है वो है बुंदेलकंड का बिसिकली बुंदेलकंड में बुंदेलाज का सासन था और बुंदेला एक राजपूत क्लैन है राजस्थान से निक्थी हुए मालवा के पीरेट मालवा के रीजन में भी बुंदेलों का इसासन था इसी बीच में परॉक का बास का मैंने लास्त दित्त जिकर किया ता इसके एरिया में इलावाद भी आता था और उसका नाम तब मुहम्मद खान बंगश उसने यह डिसाइड किया कि मुगल अथारिटी को बुंदेलाओं पर इंपोस कर दिया जाए और बुंदेल खंड को लिटरली पूरी तरह से मिला लिया जाए मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ कि अकपर और जहांगीर के पीरिट में भी बुंदेल खंड में जो ओर्चा रियासत है वो जो काल्पी वाला रीजन है थोड़ा वो जालवन जिले में जो आज पड़ता है और कलिंजर का किला जहां है पादा यह वाला जो पूर्शन है यह बहुत कुछ हत्तक मुगल स्वर्जार एंडिटी में था नहीं इसमें जहांगीर के पीरिएट में भी बुंदेलाज का शासन कुछ हत्तक था काफी कुछ थी यह अलग बात है कि वो सबॉल्डेशन मानते थे और जो आक्रमण हुआ वो इलावाद से चित्रकूट के रास्ते हुआ है इलावाद चित्रकूट आज आप मैप में देहेंगा गल बगल में महोबा में एक जगह पड़ती है जैदपूर आज वो एक कस्वा है जैदपूर पर लप्जा कर लिया गया मौमद खान बंगश का और वहां का जो बुंदेला रूडल था उसका नाम था शत्र साल शत्र साल वो बिल्कुल वहां से पैर उखाड दिये गए और बंगश की सेना ने पूरा महल गया दिया शत्र साल ने खाबर बेजी पूना जबके महोबा और बादा से लेके पूना लगवाज एक हजार क्लोवीटर की दूरी है पूना से बाजी राव फस्त ने अपनी मंजूरी दे दी के मैं ही आऊँगा है सेना लेकर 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 यह बात है सितंबर अक्टूबर 1728 की यह इतियास के तो बड़े एक्सपिडिशन जो फास्टेश अक्बर का गुजरात एक्सपिडिशन लगवग 14 दिन में और यह लगवग 6 दिन में पूना से पांदार महोबा की दूरी यूपी में 5 से 6 दिन में कंप्लीट करती है यह मेडिवियल हिस्ट्री का कह लिए यह मौडरन हिस्ट्री तुम्हें तो अब तो खेर बहुत ट्रांस्पोर्टेशन की चीज़ें डबलप हो गए दो सबसे फास्टेस्ट एक्स्पिडिशन कहे जाते हैं यो दब्यान जो कोई आर्मी इतनी तेजी से मार्च करती है इसका भी कारण में बताऊंगा कि मरठा आर्मी केवलरी बेस्ट थी और सवर से ना जाता थी इस कारण से पॉसिबिल होता इनिफेंट्री बेस्ट रोती तो इतना नहीं मुव्मेंट पॉसका और बंगश उस्योत में मारा गया और च्छतर साल का जो राज था जो बंगश ने कब्जा लिया था वो सारा का सारा च्छतर साल को वापस मिल गया च्छतर साल की दो पत्निया थी एक हिंदू और एक मुस्लिम हिंदू पत्नी से मुस्लिम पत्नी से जो लड़की थी मस्तानी भाई च्छतर साल ने उसका विवाब पेश्वा के साथ कर दिया बाजी राओ के साथ बाजी राओ की उम्र लगब 26 साल के आस पास थी तब यह सब कुछ बोने के बाद जब वेश्वा वापस पहुंचा तो वहाँ एक दमासान चड़ गया परिवार में यह आपस थी मस्तानी भाई से जो लड़का पैदा हुआ था जिसका नाम था शमशेर बहादूर सिंग वो पानी पत के तीसरे युद्ध में एमाश्चा अबदाली से लड़ता हुआ खतम हुआ है क्योंकि वो 1761 हुआ है शमशेर बहादूर का जनम 1732 का है लगव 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 32 से 29 साल उमर रही हो और यह पहला अवसर है जब मराठाओं का आदेपत मुंदेल खंडबेस्ता पर थोता है जिसमें शंतर साल के द्वारा कालपी की एरिया कालपी आज की रेट में जालों जिले में है और जहासी यह दोनों देश्वा को दे दिये और यही से जहासी पर मराठों का शासन चुरू होता है यह 1888 चाया सद्रेश्वाथ लगग लगग मोटा मोटा सत्तर साथ दूसरा हमला मराठों का दिल्ली पर हुआ है आठ साल बाद 1736 और 37 के असपास 1737 के जाड़ों में मराठा आर्मी में और मुगल आर्मी में मुगल आर्मी में तब दो ही से पैसालार थे आपको मैंने बताया था सेयद बरदर की ददेत हो चुकी थी उनकी जगह एक निजामुल मुल्क बचे थे और एक सादाद खान बचे थे उनकी कहानी में आपको बताई चुका हूँ नादरिशा के समय सादाद खान के नित्रत में मुगल सेना ने जो मराठो की आर्मी थी उससे युद्ध हुआ मराठो की आर्मी आ गई थी मतुरा था ये युद्ध आगरा और मत्रा के बीच में कही हुआ था इस युद्ध को की इंपोर्टेंस इसलिए है कि 1738 में तादाद खान लगातार मराठों से हर रहा था वो युद्ध थोड़ा लंबा चलाता लेकिन बाश्या को ये रिपोर्ट भेज रहा था मुआमाश्या रंगीला को कि मैं मराठों को हरा रहा हूँ और हरा के बस बबस आगा किसी बीच में बाजी राव ने तीन सो गुर्षवार सेना ली और तीन सो गुर्षवार सेना लेकर के मत्रा और बल्देव और ये पूरा रीजन क्रोस करके जहां आज दिल्ली में शाजाबाद है जा कहते हैं उसे दिल्ली में आज भी बहुत पेमस है ने शाह जनाबाद केते हैं क्या कहते हैं साउध देली की तरफ पड़ता है बहुत बड़ा कलोनी है जो शाह जाने बसाया था वहां तक पहुच गया और लाल किले की सीमा तक पहुच गया तीन दिन तक बाजी राव बैस्ते वहा रहा और मुगल आर्मी कि सारी उल्जी हुई थी आगरा के असपास तीन दिन तक भी कोई रेजिस्टेंस मुगल आर्मी की तरफ से नहीं हुई यह अलग बात है कि बाजी राव की ये केवल हरकत या बैसी राव का ये जो एक्स्पिडीशन था ये केवल मुगलिया सल्तनत को ढराने के लिए था और इसी चीज को बहुत करना था नादरिशाह दूर से बैठाई और अगले साल वो आ गया मैंने आपको बताया है ये 1730 का है अप्रेल 1730 और 1730 का तुम आपको किछली बार में बता ही चुपा है अब रंगी लाने खबर बेजी निजाम के लिए हैदराबाद निजाम तो भी बहुत चित्ता थी है ये एनर्जी अदर उसकी तरफ आ गई है तो मामला उसका भी ज्यादा दिन के केदा नहीं दूसरे इंजीन एरिया से मराथे तकन में चौत की वसूली कर रहे थे और सरदेश मुकी की वसूली कर रहे थे और निजाम की तो कोई बास संदेवारा था नहीं जब मराथे किसी एरिया से चौत ले लेंगे वसे एरिया का रक्षा का दैट तो उनकू बना जाएगा निजाम तो अधर नगर उठा नहीं सकते निजाम अपनी पूरी सेना लेकर के उत्तर की तरफ चौत कर दो और भूपाल में आगर के दोनों सेनाओं की भेड़न थुए और तब तक दिसंबर आ गया अप्रैल से मराठा आर्मी कुछ इस्टेशन करके यागरा में कुछ कर गई मत्वरा में और बाकी जो आए उसी उत्त के लिए वापस लोटी है चौमासा बीच जाने के बार कि तब तक यह सूचना आ चुकी थी कि निदा में बड़ी आर्मी ले करके उत्तर की तरफ आ रहा है और दोनों सेनाओं बोपाल में बढ़ दें इसी को बैटा लोग बोपाल का जाता है बोपाल का जाता है बोपाल का जाता है कि दिसंबर 1737 में हुआ और इसमें निजाम की बहुत बुरी तरह से हार हुए जन्वनी 1738 में दोनों पालटीज के बीच में संदी हुए अब आप देखेंगे कि 1738 तक आते हैं आते कैसे मराठे हिंदुस्तान के रूलर बन रहे हैं इस संदी की जो शर्ते थी आप देखिए मैं उन शर्तों को एक एक करके गिंता हूँ पहली शर्त ही कि पूरा मालवा का रीजन मतलब आज का इंदुस्तान को दे दिया जाएगा चंबल नर्मता की बीच का पूरा एरिया मराठो को दे दिया जाएगा चंबल नदी अभी आप आगरा से चलेंगे गौालियर की तरफ सो किलो मीटर है किवल तो थौलपूर क्रोस करने के बाद ही मुरैना एक मदपरदेश का जिला है और उसके बाद चंबल नदिया जाएगा और नर्मदा है बिलकुल मदपरदेश के लास कोने पर जाएगा जी इसमें लगवास के एरिया होगा एक सकिंद होड़ तरी कि अ कि आए कि अ कि जो ब्हुरुदेंगे या। झाल झाल और पाचास लाज रुपिया जुर्माना महराठों को देना होगा माज्यों की बाट कैसे देना होगा मुगल एंपरेर को मुगल एंपरेर को पचास लाज रुपिय जुर्माना देना होगा अब जिस देश में मुगल वाश्चा कभी शासन किया करते थे वो जुर्माना भरने की से दिवागे तो दूसरों से हर जाना जुर्माना लिया करते थे इस युद्ध ने मराटों की सुप्रीमेशी अस्टबिश करते थे अल्मुस्ट नौर्थ एंडिया थे बाजी राओ मराटों का एंपरेर बिल्टर कहा जाता है यानि कि सामराज निर्माता हो रास्ट को बढ़ा करना यहीं महा करना यहीं महारास्ट महारास्ट जो शर्त है उसकी उत्पत्ति यहीं से हुए साभू की जो इस्तिती थी वो शिवाजी से बहत आगे बढ़ गई शिवाजी का जो राजगर्ण किला और जो किले थे जो एरिया था शाओ की इस्तिती उससे दस्यों गुना आगे निकलती बाजी राव की बाजी राव की बाजी राव की बहुत कम एज़वट्यत हो गई थी आइसा का जाता है दिमागी बुखार के कारण मौत हो गई दर्मदा के किनारे ड़त होई आज भी बाजी राव की समाथी मत प्रदेश में गई तीसरा बेश्वा या कहें तो हम पांचवा छटवा सातवा बेश्वा तो कि बाजी बेश्वनाथ पांचवे बेश्वा तो मालाजी बाजी राव के यह बाजी राव का सबसे बड़ा पुर्ट जो बाजी राव की हिंदू पत्री से पैताता है काशी बाजी चत्रपती शाहू अभी जंदन शाहू ने इनके बड़े पुत्र को अपॉइंट कर दिया और इनी दोनों के पीरियड में बावर धीरे धीरे शाहू के हाथ से निकल करती है और शाहू के वैशलों के हाथ से निकल करती है विश्वा के हाथ में सत्रसो पचास में यानि कि बाजी बाजी राओ के बैठने के तस साल के बाद तो ये इस्तिती आ गई कि पेश्वा ही रिसाइड करते थे कि शाहू के जो वंशाज है उन्हें कितना खर्चा दिया जाए रियान और इफेक्टिव है पेश्वा हो लिए जहां बाजी राओ एमपायर का क्रियेटर थे बालाजी बाजी राओ ने उस पर एक बड़ी इमारत खड़ी करते और दिल्ली के एक्सपिटीशन को और पांसो किलोमीटर नौर्थ की तरफ ले जा करके वो आज का पकिस्तान का अठक तक पहुंच चाहिए और मराठों की सरहत सीधे सीधे अफगानिस्तान से जाने मितने हैं अभी रंगीला है उसके बाद आलंगीर है मुगल बाश्चा है लेकिन बस नाम के हैं शाहारम है नाम के पूरा गुजराद पूरा मालवा पूरा मुंदेल खट सीधे सीधे मराठा एंपायर के अंतरा है निजाम की इस्तिती ऐसी हो गई जैसे तांतों के बीच में चीव रहती है निजाम का एक्सपेंशन नहीं हुआ जराम की निजाम को मैं आपको बता हूँगा इसी बीच में निजाम की भी डेथ हो गई निजाम की भी बारे समझ अगणा हुगा बात में निजाम ने इसलिए इस्ट इंडिया कंपनी का साथ पकड़ गड़ गड़ मालाजी बाजी राओं की बहुत खूमियां थी बहुत दूरदर्शिता थी लेकर एक दूरदर्शिता थी सबसे बड़ी तो वालाजी बाजी बाजी राओं की डेथ हो गड़ी नेच्रनल डेथ हो इसी डेथ हो गड़ी तो इस बीच में अंग्रेज का यूद्ध जीत करके अपनी जड़ जमा चुए इस तरह सब्ड़ी लेकिन वेश्वा का धियान अंग्रेजों की तरह अंग्रेज का यूद्ध जीतना चुटकियों का केज था मराठो में अब ये इच्छा जागरत हुई कि मुगरिया सल्तनत की जगे अब मराठा एंपायर जनम देंगा बाजी राओ फस्ट के समय से ही मालवा कब्जे में आ गया था और ये आपको बता है पैटा लो बोपाल लेकि इफेक्टिव कंट्रॉल बाजी बाजी राओ के समय में आ ये और गया जुलाई सत्रे से तालीस में मौमाशार रंगीलों ने पाटाइद आदेश जारी किया शाही फर्मान जिसमें पेशवा को मौमा का सुवेदार शहजाद एहमद के साथ उनका टिप्पी बनाया गया इसके बदले में पेशवा ने कहा कि जब जरूत पढ़ेगी तब मैं चार हजार की सेना आपको देपाएगा लेकिन इसी के साथ पूरे मालबार रिजन का जो अड्मिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था वो पेशवा उनके हास में चलाएगा मुंदेल खंड में कि स्ट्रॉंग मराठा बेश स्टैबिलिश हो गया 1729 के बाद से जिसका बेश था जहां सी है जद भी यहां बुंदेला रूलर पहले से राज कर रहा है ततिया में भी ततिया जहासी से कोई 30-30 किलोंगी टर वालियर की तरफ तरफ चंदेरी में भी चंदेरी ललिदपूर से आगे है मत्मर्देश में जैदपूर महोवा में कलिंजद पादाव है और पन्ना पन्ना मत्रदेश का जिला है चागरो पन्ना इस एरिया का नाम बुंदेल खट बुंदेला रूलर के नाम पही है लेकिन मराठों ने सबको हरा दिया और फैनली 3722 में पूरी तरह से अपना रूल एस्टबलेट जैसी बकर दिया और जैसी में जो मराठों की ग्लैन्स थी उसका नाम तर नवल कर था आदा ये अटे ये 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 रज़़धा का था रिज़धा पादा ये दिज़धा पादा का ये अगए आदा आते आते, वो तो 1729 में गया था, 1742 में आते आते मराट का कॉलोनी बन गई, बुंदिल का, मराटों ने उन और उर्थ में नहीं, साउथ की तरफ भी एक्सपेंशन किया, तंजओर, तंजओर आज तमिलनाटू में, तंजओर का एक नवाब था दोस्त था लिए, बिसिकली वो नवाब थो था करनाटक का, लेकिन तंजओर पर कपजा करना चाहता था, तंजओर मराटों के कंट्रोल में पहले ही आ चुपा था, मराटों के एक बहुत बड़ा जनर्रल था, रगूजी भॉसले, उसके नित्रत में आर्मी गई, इस युद्ध में दोस्त अली मारा गया, और उसके लड़के के साथ 20 सेटलमेंट हो, तंदी वारता हुए, लेकिन मराटों ने उसका एक दोस्त अली का धामाद था, चांदा साथ, वो त्रिचना परली के किले में चुपा हुआ था, वहां भी घेरा डाले रहे लगवच्छे में था, और 1741 के दिसंबर में जाड़ों में उसे पकड़ लिया, और 17 जो महरास्ट में वहां ले गए और वहां उसे कैदम डाद लिया, मराटों का अगला प्लान था, पंडिचेरी को कब जाने को, जो अब तक फ्रांसीसी जहां अरकते कर रहे थी, फ्रांसीसी कोलोनी आल्बोस बन चुकी थी, मैं आपको जब पढ़ाऊंगा, फ्रांसीसीयों का तब बताऊंगा, लेकिन वो मेटिरलेज नहीं हो पाया, अब मराटों का द्यान गया, पूरव की तरफ, महराज से अगर आप मैप पे देखेंगे, पूरव की तरफ, तो बंगाल, बिहार और रिशा, महराज से जब पुना से बंगाल डिमान भेजी गई, चौथ की, बंगाल का नवाब अली वर्दी खाऊंगा, वो चुका था, सिराजो दौला का नाना, बंगाल मैं आपको बताऊंगा, अभी वर्दी खाऊंगा कोची बात की कहानी, यह नि बैटल अफ प्लासी, वो भी बताऊंगा, इन्होंने, चौथ की डिमान करने के लिए, जो आजमी बेजा उसकान तब भासकरपंद, अलिवर्दी खाऊंगा, इस बात से, बाला जी विशुनाद ने, जो उनका सबसे, कमांडर था, फैरोसियस कमांडर, रगुजी भौसले, तो कहा कि तुम जाओ और अलिवर्दी खान को सबब सिखाओ तरभुजी भौसले ने फायर एन स्क्रैश की पॉलिसी अपनाई लूटो और जना दो और ये इतना फियर सकैक था कि अलिवर्दी खान को उडिशा देना पड़ा पूरा उडिशा मराठा कंट्रॉल ना दे और अलिवर्दी खान का जान तब छूटा जब उन्होंने 12 लाख रुपे सालाणा की चौथ बंगाल और बिहार के सुवे के बदौलत देना सुविकार कर भी का परादा तत्रेसो इत्क्या मन्द्ट पिर निजाम से इस पीच में पैटा लोब बोपाल तो होई चुका था आपको पता ही है उसके बाद 1748 में निजाम की डेथ होगी निजाम की डेथ के बाद भी वही समस्या जो मुगलों में थी वही हिद्राबाद में बैदा होगी और विश्वा बाला जी बाजी राव को ये सटीक उपरजूनिटी लगी जब उत्तरादिकारी लड़ रहे तो किसी एक प्पिवर कर दीए जाए और टो ये गई लो ये सहिंग से घख्र और अरवडर कंटांच्छित अत्तरा samad destin जाए है कि अधराबाद पराओंगा तो अपको उनकी कारी की बता तो अधरावाद जंग ने मराठा को कुभ मूर्चा दिया क्योंकि सनावाद जंग में तब प्रांसीसियों से दोस्ती कर रखी थी और इस पीरियट में वस्ट करना तक बार हो चुका था और एक फ्रेंच जनरल बूसी बार मौजूद था लेकिन वो लड़ाई इतनी लंबी चली कि अल्टिमेटली निजाम को खार मानते हुए खान देश और बरार मराठा को अपने पड़े इसी बीच में फ्रेंच और इस्ट इंडिया कंपनी के बीच में ये तो शुरू हो गया और बूसी नाम का जो जनरल था उसे हैदराबाद से फ्रांसेसी इस्ट पूलाना पड़ा था मुसी के हटते ही पेशबाना ये परफेक्ट पॉपरिजूनिटी देखी निजाम के हमला पूलने के और दिसंबर 1777 में निजाम से गोदाबरी के नौर्थ वाला रीजन ले लिया गया था फिर 1759 में फिर युद्ध हुआ था मिजाम से कंटीनियस बाट डिस्प्यूट था और एक उदगीर का युद्ध हुआ उदगीर हैदराबाद के आगे पड़ता है जन्वरी 1760 में उदगीर के युद्ध में निजाम की सेनहारी और उस आरक का श्रेग या सदाश्री राव भाव को था जो के वेश्वा का चचेरा भाही था और बाद बड़ा कमांडर जनरल था और बीजापुर्ख पुर्हानपुर्ख तौलताबाद एहमद नगर था एक जमाने में था ही वो तो खुषाही थी तो कहीं आदिल शाही थी शिवादी के पिता आपको पतो वो तो आदिल शाही डरेश्टी में थे यह सब मराथा कंट्रोल में आ गया पाजीराओ के पीरेड में ही चुके मराथाओं की इस्टिती बहुत सब मजबूत हुए थी इस्ट वेस्ट नॉर्थ साउध सब जगे उनकी जीत हो रही थी इस्ट वेस्ट वेस्ट नॉर्थ साउध बहुत बहुत अब पराठों ने राजपूतों की दरफों किया राजपूता ने पर आज का राजिस्थान और वहां से भी चौत की डिमांद शुरू हुए राजपूताओं का चौत देने बनाद यहां के राजपी चौत दिया करते है जौत की मैं आपको कहानी बताओं तो चौत भी इस्टेट का सौर्स ओप इंकम था पच्छिस प्रश्चत जौत और प्रश्चत उस पे ले भी यही सर्देश को की वह एरिया जहां मराथा हमले का अप्रश पोटेशन देंजर आप जिए जौनिंगे यां परढाट रिटरी अजिए जौनिंगे पंगाल देगा शीधें रूल नहीं गर वाह से चौत भसोजी ओर्या यांट लेगें आपको सीखरेटी बाद्साइट से उखरेटी उया जो है, इसन परुट्पी कर दिया अगर आप आप सी जो है, अब आप सीक्योर्ट है, आप जो चाओत का जो दिवीजन है, वो पच्चिस प्रिशन जो है, वो राजा का है, जैसे बापती ही कहते थे। जह प्रिश्यत उसका बंत सचे को दिया जाता था। तीन परसेंट राजा के डिस्क्रिशन का होता था। जो जैसे चाह उसे देता है। तो पच्चेस और छह एकत्तीस और टीन चौत्यस परसेंट थे। बचा हुआ छ्यासक परसेंट उसे मोक्ष कहते थे। वो मराठा सर्दारों में बातिया जाता था। जो अपनी सेना को उससे मैंटेन करते थे। तरदेश मोक्ष को से डिविजन होता था। अपनी से मराठारों की इनकब के श्रोथ लगान भी था। जो उनके जहां वो एक्चल रूट करते से वहान से लगान को सुख़ादा था। एक पर्टिकुर एरिया को लीज पे दे दिया जाता था और अपना डिमांड आज साले अस्ताल के लिए फिक्स कर दिया जाता था इतना हमें दे दीजिए उसके बाद आपके दीजिए मराटों ने बहुत प्रयास ये भी किया कि जो एरिया जंगल में उसमें खेती की जाएगे इसके लिए नई नई पालिशी जो उनके द्वारा नेका दे दीजिए पालिशी है थी कि जतने एरिया को जंगल काट च्छेट बना लेंगे उसका आदा एरिया आपका इनाम के रूप उससे कोई टेक्स नहीं बसकुला जाएगा और बच्छे हुए आदे एरिया पर बीस साल के लिए रेट फ्री किराया नहीं लिया जाएगा उससे लोगों में वो आई कि क्यों जंगल जो आज पास है उस दमाने में खेट निथे नहीं जंगल जाता थे जंगल को काट काट के ब्लीन मनाएंगे और अग्रिकाल जेंट प्लोग जाए लूट हो जाए पहले फसल की लूट हुआ करती थे लोग फसल लूट ले जाते थे तो वो माफ कर दिया जाएगा माराटों के अडमेस्टिशन के बारे में भी आपको बताओ कर दिल्ली के वीक होने पर माराटे ही नहीं रोहिला सर्दार और बंगश पठान वी सपना देख रहा है थे कि हमां अरवी एंपाइर बन जाएगा बंगश पठानों को सबसे बड़ी उमीद थी अफगानिस्तान से बूरू से बंगश पठान अफगानिस्तान के रहने वाले थे नादर शाकियों तक रहत हुआ थी और अफगानिस्तान में बहुता एरिया एक दुर्रानी एंपाइर बंच वाता हुआ है एमाश शाद दुर्रानी के देख रहता हुआ निजाम को बड़ा खत्रा लगता था और 1751 में दूसरा निजाम सफदर जन के दुरा मराठो और बादशाह के बीच में एक एक अगिमेंट करा दिया गया और यह कहा गया है कि अगर दिल्ली पर कोई हमला होगा तो मराठे प्रोटेक्ट करेंगा इसके बदले में पचास दाख रुपे मराठे लेंगे और एक चीज और इस एगरिमेंट ने मराठों को आधरा और अजमेर की जो मुगा टेरिटरी थी वो सरेंडर रख रुपे इस एगरिमेंट हुआ 1751 में इंप्लीमेंट हुआ 1772 में कि इस एरिया की जो टेरिटरी है यह भी हम सरेंडर रख रुपे और सबसे महित्पूर्टी है कि पंजाब सिंध जो आज पाकिस्टान में रिया कि इससे कि मुझी मराठों को भी है और कि यो कॉलत डुलन को miał है छौध मराठे वसूल थो ही है इसे रेटिफाई नहीं किया लेकिन एक्षोल में तो मरा टेजन्दा गार चुकते हुआ इसे अपने जवानी ही वीरेट में नादिर्शा के हमले को देपाई और उसे लगा कि हिंदुस्तान में जो नादिर्शा ले गया है अभी भी बहुत है पर ढ़स्ट बन ज़ए हैं और छुआ गया पक्रम किया अद्ट में जोरुआ है है और आपकर मंद आपकर देक्षास। का फ़न धत अधिन चाला गया है यह वह बाइख वह है कौन लेफ्ट है वह है अगी बिगरनेक्ट करता है अपने भी मूर्खियां थी उन्हें तोड़ करके लें गया अब दारी लगवाद आट महीं ने रोगाया मुगल बाश्या कुछ करने के सिती मनें अब दाली आता था तोड़ कर अब नगला जाता था दिल्ली अली के रह्मो कर अब होगी था अब दाली बापस तला गया था आठ शे महीन रोखने के बाद जैसा का जाता है मुगल बाश्या उस्मीरेट में गदी पही नहीं रहा था पेश्मा बादाजी बादी राओन है मराठा अर्मी बेजी रहुना करा मित्रत था और दूसरा जो सदार ते मलहावरा उलका इस आर्मी ने दिल्ली में सुल्तान को प्रस्के मैठाना कोई कबराने के बात नहीं है मुगल बाश्या कौन था कोई बताएगा साह अलम सेकेट क्या पीरिट है शालम सेकेट या शालम सेकेट कौन सा है देखो सब्सक्राइब आलमगीर सेकेट नहीं है साह अलमकरत शत्तिरा सो निसट से अठाद सच्छा है और मराध्रा आर्मी लाहर तक मचते है अब मराथ है, मुगल और सिख, तीनों एक हो गए, तोड़े से बीरेट शेल लिए और जटे गार दिये, पेशावर तक मराथा आर्मी उस एरिया में तत्ताजी सिंधिया को नियुकत कर जब आपस लोट आई, अगले साल 1759 में अबदाजी की सेना फिरा रही, और दत्ताजी सिंधिया की सेना हो रोकना था अवी तार दत्त सिंधिया की सेना थे युक्दवार जिसमें दत्ताजी सिंधिया मारे थे, अब शत्रे सो साथ में पाइनली मराटों से हिसाब किता पूरा करने के यह अब्दाली पूरी सहता लेकिया है अब शत्रे साथ में पूरा करने के यह अब्दाली की सरा है जो किया सब्सक्राइब अब्दाली कोई बारे में दो तिन खक्तर हैं जाना करके राजपूत राजा ने भी यह खबर दी कि भाई मराटों की सब्सक्राइब बहुत परिशाना चोंगे और मराटों कर कोई सबख सिखा सकता है तो वो अब्दाली है और कोई दी सकता है इसी पर हिंदोस्तान में दब नहीं है दूसरी चीज़ एक नए अक्सा कार मूल रूप से मुझे फना का बिजनार का जो टाउन है नधीवाबाद उसी के नाम पर है उसी का बसाया हूँआ नजीम दोला चाहता था कि अब्दाली आये अब्दाली की साहता है तो बंगर पठीज रही था कि अब्दाली की साल दो साल रुकाईगा दो चाह महीं ने रुकाईगा और चाह से तेरे को दे जाएगा सत्रे सो सत्तामन में जब अब्दाली आया तो नजीम दोला को मोगनों का सहनापादी बना गया अब आप देखिए नजीम दोला को सहनापादी अम्दाली बना जाता है यहीं मुगन अपना सहनापादी भी नहीं बना पा रहे है सहनापादी मतलब मीर बक्षी और उससे यह कहा कि तुम बाश्या की रख्वारी करोगे मरम से नजीम दोला की इस तरही है कि नजीम दोला ने बिलकुल आलमकीर को कैद साही कर लिया आलमकीर जितना परेशान मराटों से ता उससे ज़्यादा परेशान नजीम दोला से हो गया नजीम दोला ने सहनापादी होने के बाद्यूर अब तालीक का पीचे हाथ होने के करण बाश्या देब तमी करनी शुरूब कि अधारी तो मेरा अधार को मता अधार सत्रह सत्ता मन में मत्र में हमला हुआ तब रिचला कि आंप पांचा मैंने रूप अधिकली आलमकीर को पराटों के अलप लेनी पड़िए और रगनात राउने लिए माई सत्रह सत्ता मन में एम्परेयर को पर्चकती पर बठाना इवें नजीवों दोना ने यह मना करती आता है कि अधिकली नहीं बठाना और रगनात राउने नजीवों दोना ते का कि तुम जाओ भई विजनात मैंने आपको बढ़ा है कि रगनात राउ मलहा राउ मुलकर के नित्वरत में जो सेरा नहीं जो आडमगीर के साथ की मुगल सेरा थी बहुत जो भी होगी है उसने पंजाब मैंसे अब तड़की के नामों रिशान मेटा दिए और आपदाली का रलका ता स्कानाम ता तैमूर की उसे भी बहाते बगा दिया है यह बात है मार्च अपरेल संद्रसवाट खामन की और यह अंतिम मौका था जब मराठों की जो प्राका है वो अटक तक पहुंचे यह सी इनर्वरा संद्रसवाट खामन क्या स्वास मराठो ने एक अधीना बैक खाट भिक खान था उसने स्वास के लेने के बाद लेकिन मराठो ने नजीवा तो खांक एकिदाब कि incorrectly पॉछ नहीं थिया मराठो ने नजीव को तुलरागों का नजीवाँ जाकर हो, अपने शहर में तब तक उसका नजीवाँ भाद भी नहीं था, लेकिन अब मराठों की जो सीमा है, और दुर्णापनी एंपायर की सीमा एक उसरे कुटेंस कर रही है। नजीवाँ दौला ने बहुत खातर दिमाग लगाया। और नजीवाँ दौला ने पिर से संदेश में जा एमर्षार को, क्या आप अपकी बार आओ, और एमर्षार को पहले से ही फंदग थी को उसके रहाँ, उसे लग गया कि हिद्वस्तान में विदा मराठों को मार मगाई ह मराठों से लड़े जिना, उसका पर्च्छा स्थानित नहीं हो सकता और उसे बार बार नूट करने का उसर नहीं पिरेगा। अब नहीं है, साथ निट ना की तर्था टैस मुचुपी है, साथ निक ने पाद को न वत्द न वापना कोई बतायेगा। नहीं है, साथ निक ने पाद कर रही है। आप बूर रूप से अब आता लिखा की 1729 है तो चुपी। आपको मैंने बाद के साथ निक सुसाइट से हुई थी। इस निक ना रहा है। आना जान नहीं हारा? अप्सपार कगई देने को उन्होंने बोला था हुचाने के निए वारुज में हुचाने थी दो सवरी को मैं हुचाने कान की तो 20 कृरूर का ना थे तो पैंप इस गरूर है और कमपर की देना कि दृट्ट कि पहीं है तोड़ा सा जुआ है देखते रही ने बूल जाएंगे तादा खान के लिए जो दूसरा बड़ा नाम तक सब्सक्राइब सब्सक्राइब तक तक लिख लिए 1739-1754 अब्दूर मंसूर खान सब्दरजन इने के नाम पर आदिली में सब्दरजन हाश्पिटर थे 1754 में सब्दरजन की मरत्यू के बाद नेक्स तबाब बाद जाओ तौला सब्सक्राइब सब्सक्राइब तौला के बाद अगला नबाद आद सब्सक्राइब तौला सब्सक्राइब आद सब्सक्राइब धाद सब्सक्राइब तौला पुरानी कहावत ही लखना होगी बात ताजी में करती है आज में तो इस मीरेट पर आपके साथ सहावत का नवा कौन होना चाहिए मैं सहावत का इस जाओ क्यां जाओक पर आखके स अ जाओ तो और उना हुक्ष जाय को अजद में सबाई आत ंते कि वा का लिए lambourt कि अज्टार कर दो जी एंदा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो इस दो कर दो डिणार भूल भूल अभाने बताई दिया ता जना समझाही काग्या समझाही डाईनस्टी जो शुरुआती तक्राशन चॉविष से तर्णीदा के तीनेट से क्यां तक लिए जुरूथ अठरवर्ता देश में कि जुन 1768 से लेकर के दिसंबर 1750 तक आज से जर दिसंबर से लेकर फरवर 1701 जामल कर दो मात दीन महीन है, पुज़क्ष्यान के, 1751 क्यामन से लेकर दिये, 1762 सलाबत तर, पुज़क्ष्यान के, 1752 से लेकर के, 1830, आसफजा सेकिंड, मूल नामता निजाम अली खान, यहीं से जुबात होई है, इसके पास दो आपना जाग रिदा कहा जाता, यहीं से लेकर के निजाम उली खान, इसका खान, इसका पुज़क्ष्यान मजराइए, पुज़क्ष्यान के, 1752 से लेकर दो आपना निजाम इसका रिधार, तुर्जाओ दौला तुर्जाओ दौल इसी करी शिया थ और ये सुने थ तुर्जाओ दौला भी जाना थ जाना थ और अन्मने ढंसर ये मुश्किलते पांदस अजार सेरे गीए करके अब्दाली के समर्थन में पहुंचा इदर रजीब को उमीद दिये ठीक अब दाली जाने के वहाँ सब्ता उसके हत्मा जाए अब्दाली को भी यहीं कहा रहा है कि यहां भी प्रानों रूप्ट हो जाएगा रजीब दॉला ने यह कहा अब्दाली से कि जो रोल सादाक और निजाम और बोलक ने निवाया नाधिर शाम है वही रोल नजीब दोला और नजाव दोला ने निवाया अबदली के सब और यही नहीं जो रोलों का सर्दार था हाफिज रह्मत खान थी मैंने बता है तर पिछली बार सादुल्ला खान वह सब नजीब दोला ने अबदली के अफन में कर लिए और यह रोलेस यह रेलिजिन की कही नगाई इसमें बाउंडरी लाइन थी पराठों के साथ दिक्कत दिया थी कि पराठों ने राजबुत को भी नाराज कर रख रहा था चाटों को भी नाराज कर रहा था पानिपत के तीसरे युद्ध में मराणों की हार का बहुत बढ़ा कारण ये भी रहा कि जो इस्थानियां लोग थे राजशाहियां थे उन्होंने बहुत एक्टिप समर्थन मराणों का नहीं थे जोने थे लोग थे रहा था था बहुत बढ़ा है 1759 के असपास अब दाली ने बहुत बड़ी साना एकटी और एक लंबे एक्सकुटी समय समय तक चलने वाले एक्सक्राइशन के लिए पूरा प्लान किया और इंडस्रिवर को क्रोस करते हुए सिंदु नदी को क्रोस करते हुए पंजाब की पांचों नदिया क्रोस करते हुए हर्याणा में एक्सक्राइशन के पड़ती है कुझिपुरा मुझे जानाता कि कुझिपुरा या तो करनाल में है या पानीपत में है आज भी वो कुझिपुरा मौजूद है और वहां का छोटा सा किला या गड़ी वो मौजूद है वो जमाने में वो कुझिपुरा गाउं और गड़ी हुआ करता था करनाल में है आप दिली से बढ़ेंगे तो पहले सोनी पत पर पानी पत और उसके बाद करनाल यह बहुत बढ़ा हॉल्ट पॉइंट हुआ करता था सेना के भूँ इस पर अबजा कर लिया और यहां लग पांच जहां अभी हुआ और आगे बढ़ते बढ़ते दिली आया और दिली के बाद बुलेई शेयर में जगा पढ़ती अनूप शेयर अनूप शेयर में आकर के अनूप शेयर में आकर के अटेलस डेरा डाल दिया और ऐसा करते करते जुलाई गया तत्रहसो साथ आगया वारिश से पहले जब इस बीट में जब मराठों को यह ख़बर लगी कि अब्दाली ने हमला कर दिया है और कर्चा लगी मराठों का एक मेजर चीफ था तत्ताजी सिंदिया वो अपरी के साना से युद्ध कर्चे को मारे के चानकोजी सिंदिया और मलारा हो करने की प्रजास किया लेकिन अब्दाली के दुपान को रोख पाए विष्वाने कृष्वाने आँ शो ब球 कर दो हैशना धर नग्यू आला लो… बोगो तेड़ लिलत दोगunta कि विलragt हो, आप अलाग तराvery अजो अजाओ फैगे लिल Wish Ball नर्मदा क्रॉस करने के असपास, भावों को इंदिया के तोरह ये सला दी गई, आप नर्मदा क्रॉस मन करें, जैसे ही आप नर्मदा क्रॉस कर लेते हैं, जो कैबलेरी उसका रोल बहुत हतम हो जाता है, जैनि अश्चारोगी से नादा, क्योंकि दर्मदा के उधर महारास्त में, या और को भोपाल से इधर, आल्पोस प्लेन शुरू हो जाता है, कुंदेलखन के रीजन में प्लेन नहीं है, यह पहाड़ है, लेकिन वो जो महारास्त वाला पूरा रीजन है, उसमें पहाड़ी बहुत है, वहां महाराथों की यो स् लेकिन प्लेट में इस्टेटी काम नहीं करते हैं, अंटी मेटी बहाँ ने कहा कि नहीं है, मैं यहां क्यों आया हूँ, तो यहां कि दुलड़ नहीं आया हूँ, आपस को लोट जाओ, आगे और आगे पढ़ी और चंबल तक होंचे, चंबल क्रॉस करते हैं, तबर शुरू मैं आपको बताया था, जाक राजा सूरज मन ने इड़ाइस किया, कि आप जो है, इतनी भी हैवी मशीन रही है, और यह तीर थी आत्री है, इनने यहीं कोड़ जाओ, इनने लेजान ने दर्वर नहीं है, इनने लेजान आपको बहुत बहुत सकता है, तो भावु नेका नहीं, और भावु के वो जो दीर थी आत्री आये थे साथ मन महीराएं, उनने कढ़ने को हम तो इहां कोछेतर देखने है, यहां बहुत परभावर हुट्वर, उक्टे जाएं, इतना चल जाएंगे, आँ सब्सक्रों बहुत सब्सक्राइके, यहां सोलों मराठा आर्मी दिल्ली पहुच गई और दिल्ली को जहां आज बनकुर बाटर है यहां यमना क्रॉस करी और क्रॉस करके जो हर्याना वाली टेरिटर यह बागा हुच है तक अगस्त तत्रह सो साथ है और अब मुझे डिरेक्शन में आ गए तेखिये वर्थ से आया था और उसे उस सेड यह साउथ की तरफ से आया थी यह स्टाइड होना चाहिए लेकिन वो अनुख शहर आ गया यमना उसकर तेजा और चार महीने यमना में लग बहेंजर पानी था और अब्दाली को यह लगा रहा है अगर यह अर्वी नौत की तरफ है तो मेरा रास्ता रूप दे कि मैं वापस भी ने रूप आँगा और द अब यह सोगे लगा तो सब मारकाट मचाती हूं मैं इससे आप दाली के क्या है आप में भैप है लिया तो एक और इंसीडाइट हुआ कर तो यह अपर इस चांदी कर दो अब अवद से चालू थी जो जाओ दोला आदमी तो कपड़े के पहुचाई ने रसाद बहुत पहुचाई थी इसी तरह से नजीम उद्वला ने जो मुझपन अगर बिन और और मुरादापत बाली बेल्ट है इससे बहुत रसत पहुचाई थी अवदाली की से ना में भूगे मरने की जोगत नहीं यहाँ सूरज मल ने समर्तन तो किया लेकिन यह कहा कि यह वक्तें से युद्व लड़ने का नहीं है और उनका कहना यह था कि आप यहीं बहरत्पुर में रुखिये और बेट करिये रीजन यह था कि उनका तरक यह था कि अबदाली ठंडे मुल्क का रहने वाला है जाणा लड़ने के लिए उसे बहुत सूटेवल है और आप जाणे में उसका मुकाबलन तरबाएं गर्मी आने दीजिए अप्रे नहीं उस गर्मी में इसकी सेना को असानी से सिकत दी यह था कि इतनी बड़ी आर्मिया अप्राएं यह रखात है कि भरतपूर और दॉर्पूर के सासन नहीं अप्राली ने मत्रा को लूटा लेकिन इतनी बड़ी आर्मी सूरेजमल की भी नहीं थी कि अप्राली से टकरा जाए दुरों ने का सटीक समय वही है और जाणे हमारे दी बहुत रिस्की हो जाएंगे लेकिन भाव नहीं मत्रा जाएंगे करते करते सितंबर और अफ्टूर आ गया अब दाली को येडर सताने लगा कि कहीं है साथ होने कि मैं एंट्राप जाओं जाओं जमना क्रॉसी रखर पहों मराने मार दाले मुझे पुझपुरा पर हमला होती है और पुझपुरा में जो है जो वहां रस्थी सोना था क्या हूं उठा वो सब वहां से लेकिया और अबदाली के लगए दसजार सेने था मारे गए तो यहां तक उन लेकि मिलता है कि बहुत सारे सेने खाते हुए बहां से बाहर दिख लेकिया हमें काय समझ के छोड़ दिया जाए अब दाली को यह लगा कि पुझपुरा में उसकी पोजीशन खराब हो चुकि उसके सानिक मारे जा चुके दिल्ली में बेस्टिती है तहीं न तहीं अब सीरे चकरागना पड़ाएगा और अक्टूबर सत्य सो साथ में अक्टूबर में यमना उफ़ान बढ़ा ही रहती है तो परसाथ का मौसम अक्टूबर आते हैं देखता हुए पाकपत में जो पहले मेरेट की तैसीर थी अवे जिला बन चुका है वहां पर इद गाओ है वहां उसने यह कहाँ मैं गाओ का नाम नहीं लूँगा विवादित चीज हो जाएगी यह कहाँ कि जो यह पता लगाएगा कि गंगाज सबसे कम जहां है तो मैं उसे अशरफियां दोगा और नतीजह यह निकला लगब दो तीन हजार लोग पशाफियों के लालच में और यह पता लाद लोका आदमी को पता रहता नतीज जब गाओं के पास से बैठी है लोका आदमी को पता रहता है पानी कहां जाएगा है और अल्टिमेटली उस वफंती यहना में से भी अबदाली को एक पोइंट ऐसा मिल गया जाएग पानी कम था और अक्टूबर 1760 में अबदाली की पूरी आर्मीड है यहां अब मौसम यह अबदाली के फेवर ने लेकिन मराटों के रेष्ट था कि मराटों को पास खाने यहती है तो थानी कपड़ कहां से आएंगे नवंबर 1760 तक आते हैं दोनों आर्मी पानीकबत के मैदान में आनमों एक दूसरे के सामने आते हैं लेकिन जो जो जिसका मू साउथ बर्ड होना चाहिए उस्ता मू अबदाली का मू साउथ बर्ड होना चाहिए इसदर से जाहर यह दर से जाहर पाने अंदीन दूनों ने यह दूसरे की सफट proverb का जाटि कि अधिमेटली कि दिसंबर के बीच में निगोशेशन चुरू हुआ था अब ताली ने कहा कि भाई चले जाओ लुटकर यहां से अब तो मैं निकलने का रास्ता देखेंगे तो मैं निकलने का रास्ता देखेंगे और हमारे आधिकावान दो दिली पे अम जिसे बैठा लेने हैं पराटो को यह मंजूर नहीं का मराटों से उसमें का भी तुम अपना तक्कल में रहो दिली से उधर रहो चंबल से उधर रहो मराटों ने कर ना कि भाई उसे जो निकोशेशन हुआ उसमें मराटों की जिदिया थी कि नहीं अटकता समा रहा है तुम उधर रहो मराटों के सामने अब करोर मरो कीज़े थी क्योंकि सप्लाइंग लाइन पूरी तरह से कट जरने की तानव पूरे केम में भुक्मरी फैलते थी और पॉल्रा भी फैलना था थी अल्टिमेटली जनवरी आ गई और कडाके की सर्दी पड़ रही थी सौधे जनवरी सप्त्रेसो एक सा थी बुद्वार मकर संक्रानती थी उस दे भावो के कैम्प में डिसाइड जिया गया या आप करो या मरो की इस्तिती में जो यह हमारे साथ दीर्थियात्री आए इन्हें पीच में रखते हुए चारों तरफ से कीरा बनाते हुए हमला के लिए तो जीते हैं कहा रहे हैं और तुबह लगबग साथ मजे ने तुबह लगबग साथ मजे लिए मराठा आर्मी ने अवगान आर्मी पर हमला होती है अभी तब अवगान आर्मी बिलकुल शांत थी मतलब की गलती करने का मौका मार्ट होगी है अवगानी के पास है पहाओ की आर्मी लगबग मिलाई लुक्मरी की इस्थिए युद बिलकुल कर्मोत करस्प में पहुंच किया बारे बज़े तक आते हैं और बाराटो के अंदर ये इस्थिए विदा कर दी कि अफ़ाली को लगा के दूब नहीं बिताए पहली आर्मी को विजिबल रहे तक आते हैं वो अपले खेर आर्मी को विजिबल रहे विजिबल जाते हैं तुना ही देना उसकी बात लेकिन दिखाई जबूँ एक छोटी सी घटना ने सदाशिवराव भाव को मेजमूर कर दिया नीच उता दिया मराठा आर्मी ने जब देखा कि हाती के खौदे पर सदाशिवराव भाव भाव नहीं बैठा मराठा आर्मी को ये लगा कि सदाशिवराव भाव की मौत होता है इलब दो बज़े के आसपास है एक्चुल रखना विछ से बिल्कुल डिफेट है एक्चुल रखना इस जी की विश्वराव भाव भोली दिया खायल हुआ था उसे देखने के लिए भाव नहीं चुटा नतीज मराठा आर्मी में इसी आजनते में अदर्मस्ट और जो मराठा आर्मी आजमोज दीतने के गगर पर पहुंच गई थी उसे अम्ताली के सेनकोना दोड़ा इसा का जाता है कि लिए लाग की मराठा आर्मी पचास जार की तो आर्मी थे रहे लाग वो दीर थे अतरी उनमें से किवल दस से पांच जार उचे थे बाकी कोई नहीं पचे जो कत्ले आना दर्शान दिलीव दर्वाया था था महाराश में कावत आज बहुत प्रिशलेते हैं कि उस समय में कोई ऐसा घर नहीं था इससे कोई नहीं कोई व्यक्ति तो स्वियोद में ना वारा जया हूँ इसा बाना जाता है कि एक से डिल लाकी के जोल्टी कुछ जंगलों में भाग गए करनाल के आसपास पानीपत के आसपास तमजी जंगल ने उनमें भाग गए कुछ उत्रहंड की तरह भाग गए भाव भी मारा गया और यह एक भाग बड़ा सेड़्वेक मराठों की प्रतिस्था को लगा जो आवतर पिछले पचास साल में इन जिल सिविट हो गए अजे हो गए मराठों की प्रतिस्था को पहली बार जो जटका लगा और जो हार होई है उससे इस चीज बिलकुल तैह हो गई अब मराठे इस देश पर शार्षा नहीं कर पड़ी अब दूसरा वैक्यूम क्रियेट हो पहना वैक्यूम तो मुगल बाश्चामना खुदी क्रियेट करती है दूसरा वैक्यूम मराठों की हार में जब यह ख़बर पूनाप मची पेश्वा की तर्वियत उसके बाद बहुत बिगड़ने लगी नोग अब तैना की डिप्रेशन में आ गए और अल्टी बेट्टी उसी साल पेश्वा की तक्त पेश्वा मतलब पालाची बढ़ी नहीं बहुत साथ हार के कारण हैं आप किसी भी किताब में देखेंगे बिल जाएंगे इस पूरी कहानी में आपको समझ में भी आगया दो हार का क्या कारण है यहां तक ही अमने कहानी में मराठों का उतान और यहां आख तके मराठों का एक बहुत बड़ा पतल यह अलग बात है कि अकामी 20-30 अल तक भी मराठे बहुत एफेक्टिव रहे अल्टिमेटली अठान सो पंद्रे तक आते हैं तेन एंगलों मराठा बार हुए इसके बाद और मराठों की सब्ता बिल्कुल समझ मराठों का जो पी रचा है वो लगवग अठान सो दस से लेकर के अठान सो पचास साल और बीस साल अपमान है लगवग सत्ता साल एक बहुत बड़ा पिरियर्ट है इंदुस्तान पर रूल करने का रहा है और अब हम गहानी को ले जाएंगे बंगाल और साथ में दो पिजर स्टेक होल्डर बविश्म होने बारे आगामी 20-30 इनका अभी तक जिकर महीं आया है इनका जिकरुवा मराटों का तोड़ा सा मराटा इंडिनिस्टेशन का भी आपको बताएंगे कि वहां क्या सिस्टम तक और यह जो 20 साल 25 साल है इन में दोनों कंपनियों के अपस का युद्ध और बंगाल में क्लासी अलिवर्दी खां के बाद का बंगाल की अगली मीटिंग में हम लोग करेंगे राजपूतन और पंजाब के बारे में भी जानेंगे मुझे ऐसा लगता है कि बंगाल की तो कहनी है वही धीरजी अब भारत की कहानी बनेगी और वही डारेक्ट कन्फरंटेशन इस पीरियद तर अंग्रेजों का और पराठों का नहीं तो आपकी समझ माई चीज़ है मेरे जाल से बारे मी बज़ गया जाल से बारे मी बज़ गया अब पिछले दो तीन लेक्टर मेरे जाल से पूर गया उन्मीद है कि अब आप पिछले दो तीन लेक्टर मेरे काल से पूर गया